studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों ड्रग्स एक बड़ी समस्या बनती जा रही है। ये सिर्फ भारत का प्रॉब्लम नहीं है, पूरे दुनिया के अंदर जिस तरह से ड्रग्स की सप्लाई हो रही है उसको रोकना बहुत जरूरी है। और देखिए सप्लाई होती कहाँ से है, ज़्यादातर उन देशों से होती है जहाँ पर स्टेबिलिटी नहीं है, जहाँ पर मान लीजिए कहीं वॉर छेड़ रखा है, इकोनॉमिक हालत बहुत ख़राब है, तो वहाँ पर लोग बेरोजगार हैं, तो उसकी वजह से वो लोग ड्रग्स की खेती स्टार्ट करते हैं और उसकी सप्लाई करना स्टार्ट कर देते हैं। तो अभी तक अफगानिस्तान और कई देशों से आपको सुनने को मिलता था, लेकिन पाकिस्तान आज के डेट में एक बहुत बड़ा हब बन गया है। मैं कई सारे आपको एग्जाम्पल्स अभी वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से वहां से सप्लाई की जाती है, लेकिन पाकिस्तान के थ्रू कई सारे जो शिप्स वगैरह हैं वो भारत के ऑफिशियल्स पकड़ते हैं, हमारी जो फोर्सेज हैं उनको पकड़ लेती है। वैसा ही एक एग्जाम्पल अभी सामने आया है, Gujarat Coast के पास करीब 14 पाकिस्तानी नागरिकों को अरेस्ट किया गया है क्योंकि उनके पास से करीब 600 करोड़ के, सोच के देखिए 600 करोड़ वर्थ के जो ड्रग्स हैं वो पकड़े गए हैं। तो इसी के बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा और ये इतना मायने क्यों रखता है, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि रिसेंटली इलेक्शंस में अगर आप देखोगे, जो इलेक्शन कमीशन है उसने बताया कि बहुत सारे अलग-अलग प्रकार की जो चीज़ें हैं वो सीज की गई हैं, जिसमें सबसे बड़ी वैल्यू की चीज़ें अगर आप देखोगे ना वो ड्रग्स ही है। इस समय लोकसभा चुनाव चल रहा है तो उसको भी रोकने की कोशिश की जाती है। तो ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट में इसको जानेंगे, बहुत कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को ये भी बता दूं, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, इस समय हमारा सुपर लर्निंग डेज चल रहा है। बेसिकली इस समय अगर आप ये बैचेस को लेते हैं, जीएस फाउंडेशन या फिर कोई भी ऑप्शनल बैचेस को, तो उसमें आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। ये जो जीएस फाउंडेशन का बैच है इसमें आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है, कुछ भी आपको एक्स्ट्रा लेने की जरूरत नहीं है। बस हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करिए कोड ANKITLIVE। ये कोड इस्तेमाल करके आप मैक्सिमम जो डिस्काउंट है वो ले पाएंगे। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए हमारी इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेज ने, स्पेशली यहाँ पर जो इंडियन कोस्ट गार्ड है, उन्होंने संडे को कल ही जो है 14 पाकिस्तानी नागरिकों को Gujarat Coast के पास, मतलब जो पोरबंदर, अभी मैं आपको मैप वगैरह के थ्रू सब कुछ दिखाऊंगा कि ये लोग करने क्या जा रहे थे, कि इसका जो पूरा रास्ता है वो कहां से कहां जाना था। तो Gujarat Coast के पास जो इंडियन कोस्ट गार्ड है उन्होंने 14 नागरिकों को अरेस्ट किया है। उनके पास करीब 86 किलोग्राम के जो ड्रग्स हैं वो पकड़े गए हैं, जिसकी वर्थ 600 करोड़ रुपीस है। और ये जो Pakistan Nationals हैं ना, ये एक ट्रॉलर में थे, एक शिप में थे और बेसिकली वो बचकर निकलने की कोशिश कर रहे थे। ऑब्वियस सी बात है, ये जो ऑपरेशन पूरा चलाया गया उनको वहां पर पकड़ लिया गया। और यहाँ पर इनफैक्ट ऐसी भी नौबत आ गई थी कि ये जो पाकिस्तानी नागरिक हैं हमारे ऑफिशियल्स के ऊपर बोट चढ़ाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उसी वक्त जो है हमारे एंटी टेररिस्ट स्क्वाड ने जो फायर है, बंदूक है, उससे गोली भी दागी है इन लोगों के ऊपर ताकि ये लोग कुछ कर ना सकें। खैर, यहाँ पर पहला क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तानियों का प्लान क्या था, मतलब एग्जैक्टली ये लोग कर क्या रहे थे। देखो, गुजरात एटीएस जो एंटी टेररिज्म स्क्वाड है उनके ऑफिशियल्स ने बताया कि उनको एक इंटेलिजेंस इनपुट मिला था कि जो पाकिस्तानी ड्रग लॉर्ड है, इसका नाम है हाजी असलम, दैट इज बाबू बलोच, वो बेसिकली बहुत सारा ड्रग्स कराची पोर्ट से ट्रांसफर कर रहा था। अब ये मैप में अगर आप देखोगे तो यहां पर ये रहा कराची बंदरगाह, तो वहां से ये क्या कर रहा था, बहुत सारा जो ड्रग्स है इसको जो है भारत भेजने की कोशिश कर रहा था। अब ये लोग क्या करते हैं ना कि यहां से जो बोट है वो चलती है इनकी, और ये लोग Gujarat Coast के एकदम जितना नज़दीक आ सके उतना आने की कोशिश करते हैं। अब आपको पता होगा जो इंटरनेशनल मैरीटाइम बाउंड्री है वो कितना है, वो करीब हमारे कोस्ट से लगभग 200 नॉटिकल माइल्स की दूरी तक होता है। तो ये जो पोरबंदर आप देख रहे हो ना यहाँ पर, इसी से लगभग 180 या 200 नॉटिकल माइल्स तक ये जो बोट है वो करीब खड़ी होनी थी। और यहाँ पे क्या होता, भारत की तरफ से जो बोट है, मतलब इन लोगों का जो साठगांठ है भारत के लोगों के साथ, वो इन्होंने कर लिया था। तो भारत की जो एक बोट है वहां पर आती, ये ड्रग्स को भारत की बोट पर ट्रांसफर किया जाता, और ये जो बोट है भारत की बोट से वो बेसिकली चेन्नई भेजा जाता, नीचे होते हुए पूरा चेन्नई, और फाइनली चेन्नई से इसको श्रीलंका भेजने का प्लान था। ऐसा यहाँ पर एटीएस ऑफिशियल्स के द्वारा बताया गया। मतलब ये पूरा प्लान था अल्टीमेटली इसको श्रीलंका भेजना है। और ये जो पाकिस्तानी बोट था ना, इसका जो कॉल साइन नाम दिया गया था दैट वाज अली, और इस बोट का एक्चुअल में नाम अगर आप देखोगे तो इट वाज अल रजा, जो कराची पोर्ट से यहाँ पर चला था। और इनका प्लान यही था कि ट्वेंटी फिफ्थ अप्रैल और ट्वेंटी सिक्स अप्रैल की सुबह ये बेसिकली पोरबंदर कोस्ट के आसपास पहुंचेगा। लेकिन इसी बीच यहाँ पर जो हमारे ऑफिशियल्स हैं, इंडियन कोस्ट गार्ड है, वो उनको पकड़ लेते हैं। तो बेसिकली क्या था, पाकिस्तानी बोट का जो कोड नेम दिया गया था वो था अली, और जो भारत की तरफ से यहाँ पर जो बोट था जो, जो ये ड्रग्स लेकर जाने वाला था चेन्नई, उसका नाम था हैदर। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, ट्वेंटी सिक्स ऑफ अप्रैल की सुबह सुबह जो गुजरात एटीएस और इंडियन कोस्ट गार्ड की पूरी टीम है वो पोरबंदर से लगभग 180 नॉटिकल माइल्स दूर तक चली जाती है, क्योंकि उनको पहले ही पता चल गया था कि ऐसा कोई बोट आने वाला है। और वहीं पर वो इस बोट को देख लेते हैं, और जो क्रू मेंबर्स हैं बोट के, मतलब जो पाकिस्तान से बोट आया था, वो अचानक से जैसे ही देखते हैं कि इंडियन कोस्ट गार्ड का बोट सामने आ गया है, तो ये लोग बहुत सारा जो ड्रग्स है उसको समुद्र में फेंकना स्टार्ट कर देते हैं। और साथ ही साथ जो हमारे इंडियन सिक्योरिटी ऑफिशियल्स हैं उनके ऊपर भी बोट चलाने की, ऊपर चढ़ाने की कोशिश करते हैं। उसके रिस्पॉन्स में हमारी जो टीम है उन्होंने फायरिंग भी स्टार्ट कर दी, जिसकी वजह से पाकिस्तानी क्रू मेंबर का एक जो पर्सन है वो इंजर्ड भी हुआ है। और टोटल मिलाकर तब क्या होता है कि जब इन लोगों को पकड़ा जाता है तो इनके बोट पर चले जाते हैं, पता चलता है कि इनके पास बहुत सारा पैकेट्स पड़ा है, 78 पैकेट्स पड़े हैं, जिसमें करीब 86 किलोग्राम ऑफ ड्रग्स था, जिसकी वर्थ एग्जैक्टली सौ दो करोड़ रुपए थी। और अगेन यहाँ पर आप देख पाओगे ये जो बोट है ना, ये पाकिस्तान का नहीं है, ये बेसिकली इंडियन कोस्ट गार्ड का जो बोट है जिसका नाम है आप देख सकते हो आईसीजीएस राजरतन, ये इंडियन कोस्ट गार्ड का बोट है। तो ये सभी पाकिस्तानियों को इस पे यहाँ पर रखा जाता है, आप देख सकते हो कई सारे पैकेट्स पड़े हैं यहाँ पर और ये सभी पाकिस्तानी हैं जिनको अरेस्ट किया गया है। तो ओवरऑल यहाँ पर ये जो पूरा ऑपरेशन कंडक्ट किया गया है ये एक epitome of inter agency coordination बताया जा रहा है, जिसके अंदर आप देख सकते हो इंडियन कोस्ट गार्ड है, एंटी टेररिज्म स्क्वाड है और Narcotics कंट्रोल ब्यूरो है। सभी ने मिलकर कोलैबोरेट करके इस पूरे ऑपरेशन को सक्सेसफुल बनाया है। और यहाँ पर जो शिप्स हैं और in fact Indian coast guard का जो एयरक्राफ्ट है उसको भी तैनात कर दिया गया था। राजरतन जो हमारा शिप है वो तो गया ही था, लेकिन एयरक्राफ्ट को भी भेजा गया था ताकि इनको पूरी तरह से सपोर्ट किया जा सके। और पाकिस्तानी बोट पर जितने भी चौदह क्रू मेंबर्स थे उनको अरेस्ट करके पोरबंदर थाने लाया गया है और इसको लेकर जो फर्दर इन्वेस्टिगेशन है वो यहाँ पर जारी है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इंडियन कोस्ट गार्ड और जो गुजरात एंटी टेररिज्म स्क्वाड है उन्होंने मिलकर पिछले तीन साल में ये इलेवेंथ सच ऑपरेशन इसको सक्सेसफुल बनाया है। तो ये दिखाता है कि हमारी जो सिक्योरिटी एजेंसीज है वो काफ़ी ज़्यादा निगरानी रख रही है और एक सिनर्जी आप यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि लगातार हम इस तरह की चीज़ें पकड़ते जा रहे हैं। अब क्वेश्चन ये है कि ये इतना मायने क्यों रखता है। देखो, एक तो जो मैंने आपको बताया ना, पिछले तीन साल में ये इलेवेंथ टाइम ऐसा है जो ऑपरेशन कंडक्ट किया गया है इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा। और इसमें जो टोटल ड्रग्स पकड़े गए हैं ना, ये करीब 600 किलो के थे, जिसका वर्थ करीब 3700 करोड़ के आसपास आप देख सकते हो। और ट्वेंटी सिक्स ऑफ अप्रैल, अभी जस्ट दो दिन पहले की बात है, दो तीन दिन पहले की, गुजरात एंटी टेररिज्म स्क्वाड और Narcotics कंट्रोल ब्यूरो इन्होंने भी ज्वाइंट ऑपरेशन चलाया था गुजरात और राजस्थान में। और वहां पर बताया जा रहा है कि अहमदाबाद बेस्ड एक रेसिडेंट है इनानी, मनोहर लाल इनानी, उसके यहाँ पर छापा मारा और साथ ही साथ कुलदीप सिंह राजपुरोहित राजस्थान में। तो ये लोग मिलकर कुछ ना कुछ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोल रखे थे इस ड्रग्स को बनाने का, तो इनको भी यहाँ पर पकड़ा गया और करीब 230 करोड़ के ड्रग्स पकड़े गए। अब देखो, भारत में ये सारी चीज़ें हो भी रही हैं तो इसको पकड़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी जस्ट रिसेंटली मैंने वीडियो भी बनाया था, 15 अप्रैल की खबर है ये, कि largest ever seizure of inducements before general election. Lok Sabha का जो चुनाव होना है, आप देख सकते हो कि पिछले साल, जो पिछले साल मतलब पिछले बार जो लोकसभा का चुनाव हुआ था 2019 में, तो जो टोटल चीज़ें पकड़ी गई थी इलेक्शंस कमीशन के द्वारा उस समय, वो उसकी वैल्यू करीब 3500 करोड़ के आसपास थी। लेकिन इस साल अभी इलेक्शन स्टार्ट होने के पहले ही करीब 4650 करोड़ के जो वर्थ के चीज़ें हैं वो पकड़ी गई हैं। और ये 4600 में आप देख सकते हो जो सबसे ज़्यादा वर्थ की चीज़ है वो है आपका ड्रग्स। मतलब कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव के दौरान भी ये ड्रग्स की सप्लाई की जा रही है। तो अल्टीमेटली ये ड्रग्स आ कहाँ से रहा है? ये आ ही रहा है हमारे नेबरिंग कंट्री से। तो इन सबको रोकना अगेन जरूरी हो जाता है। और आपको मैं बता दूं, इसी साल जस्ट पिछले महीने की बात है, मार्च में अगेन करीब 480 करोड़ के जो ड्रग्स हैं जो पाकिस्तान से आ रहा था वो भी पकड़ा गया था इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा। अब देखिए इंडियन कोस्ट गार्ड तो यहाँ पर काम करती ही है, लेकिन पाकिस्तान से जो ड्रग्स की सप्लाई है वो लगातार बढ़ते जा रही है। इनफैक्ट पिछले दो साल का मैं आपको बताता हूं, डायरेक्टली इंडियन नेवी भी इसमें इन्वॉल्व रही है। मतलब इंडियन नेवी ने भी यहां पर पकड़ा है ना, Narcotics कंट्रोल ब्यूरो के साथ मिलकर। सबसे पहले आप देख सकते हो फरवरी 2022 में करीब 221 केजी के जो ड्रग्स हैं Gujarat Coast के पास से पकड़े गए थे। फिर इसके अलावा अक्टूबर 2022 में भी 200 किलो के हाई ग्रेड ग्रेड जो हीरोइन है वो भी इंटरसेप्ट किया गया था नियर केरला कोस्ट, ठीक है। फिर इसके अलावा पिछले साल 2023 की बात है, मई के महीने में 2500 किलोग्राम के ड्रग्स जिसकी वर्थ 12,000 करोड़ रुपए, it was one of the biggest drugs जो है अभी तक पकड़ा गया था। और ये ड्रग्स की सप्लाई अल्टीमेटली भारत में, श्रीलंका में, मालदीव्स में वहां तक जाना था, लेकिन उसके पहले ही इंडियन नेवी ने Narcotics कंट्रोल ब्यूरो के साथ मिलकर इसको इंटरसेप्ट कर लिया था। तो काफ़ी कुछ यहाँ पर हो रहा है एंड आई होप कि ये जो कल खबर आई थी चौदह पाकिस्तानियों को पकड़ा गया है, ये आपको अच्छे से अब समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है यहाँ पर। आपका क्या सोचना है इसको लेकर कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि मान लो अगर कोई व्यक्ति अल्कोहल पी ले, मतलब शराब पीता है, तो उसके जस्ट बाद अगर वो कोई चीज़ कंज्यूम करेगा तो तुरंत उसकी मृत्यु हो जाएगी, तो वो कौन सी ऐसी चीज़ है? इस ऑप्शन में से आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज़ हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया सुपर लर्निंग डेज का ऑफर चल रहा है, you can simply use the code ANKITLIVE to get maximum discount on any batches, any course on study I Q. I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।